Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों, मार्केट ने बहुत ही तकड़ा मोड़ दिया है। ओके, फिलहाल अगर तुम देखोगे तो आधे से ज्यादा लोग जो है वो Recession की बात कर रहे हैं। अब ये Recession की बात आ कहाँ से रही है वो जानते हैं आज के इस वीडियो में। आएगा कि नहीं वो भी समझते हैं इस वीडियो में। और whales क्या कर रहे हैं, ओके, जब मार्केट गिर रही है whales क्या कर रहे हैं और हमें क्या करना है, ये सब समझते हैं इस आज के वीडियो में। तो चलिए बिना वक्त जाया किए वीडियो शुरू करते हैं। ओके, सो मेरे भाइयों, सबसे पहले हम लोग जो है वो चलते हैं कॉइन मार्केट कैप पे। ओके, हमारा सबसे बेस्ट इंडिकेटर जो मैं तुम्हें कहता हूं कि हमेशा ये यूज करो जब तुम्हें समझ में आए कि चीज खरीदनी के बेचनी। फिलहाल हम लोग कहाँ हैं? 48 न्यूट्रल रेटिंग पे। इससे पहले हम लोग शायद फियर में थे और फियर से पहले भाई ग्रीड में थे जब हम लोगों ने बेचना शुरू किया था। ओके, अब देखो तुम्हें शायद समझ में आ रहा होगा कि ये जो चीज है ना, ये फियर एंड ग्रीड, ये कितनी जबरदस्त चीज है। मतलब कितना जबरदस्त ये चार्ट है, कितना बेस्ट ये इंडिकेटर है। तुम्हें कहीं किसी भी, अ, हाई फंडू इंडिकेटर को समझने की जरूरत नहीं है। तुम्हें पता था अप्रैल में जो है वो एक्सट्रीम ग्रीड था। ओके, ये डेट देख लो, 3/11/2024। ओके, तो 3/11/2024 में हम लोग जो है वो बिटकॉइन देख लेते हैं। सिर्फ बड़ा सिंपल, ये हम लोग जो हमारे फॉलोअर्स हैं उनको ये चीजें पता है, जो हमारे फॉलोअर्स नहीं हैं, जो पहली बार ये वीडियो देखने आए हैं, मैं तुम्हारे लिए बताता हूँ कि भाई ये कितना आलिश, मतलब कितना इजी इंडिकेटर है। ओके, सो कंट्रोल जेड और ऑल्ट we, तो ये रहा 4 मार्च 2024। ओके, 4 मार्च 2024 को जो है ये रेड लाइन आप देख सकते हो, ये ग्रीन कैंडल है। ये ग्रीन कैंडल आपको बता रही है कि भैया बिटकॉइन का दाम था सत्तर हजार डॉलर्स और सत्तर हजार डॉलर्स में हम लोगों ने प्रॉफिट्स लिए थे। ऐसा नहीं कि हमारे पास क्रिस्टल बॉल था, ऐसा नहीं हमें पता था यहीं से मार्केट मुड़ेगी, ये भी नहीं था कि भाई 74 तक जा सकता है। हम लोगों ने प्रॉफिट्स लिए, सोलाना बेचा, बिटकॉइन बेचा, ऑलमोस्ट काफी सारे कॉइन्स बेचे। क्यों बेचे? क्योंकि यहाँ पे हमें बता दिया था इस इंडिकेटर ने कि भैया मार्केट जो है वो मुड़ने वाली। ओके, और वापस हमारी बाइंग कब स्टार्ट हुई? यहाँ। और यहाँ पे भी क्यों हमारी बाइंग स्टार्ट हुई? अब देखो, जुलाई, मार्च में बेचा, जुलाई में तुमने वापस खरीदा। ओके, और जुलाई 2024, ओके, तो यहाँ कहीं आ जाओ, तो तुमने क्लोज टू जो है वो पचपन हजार डॉलर्स के मार्केट में वापस एंट्री बनाई। ओके, सत्तर हजार से तुमने बेचा, पचपन हजार पे वापस पकड़ा। सब ऑल्ट कॉइन्स अभी ग्रीन में है नहीं, लेकिन तुमने प्रॉफिट्स में निकाले और आज उन कॉइन्स की जो वैल्यू है तुम्हारे पास वो काफी बढ़ चुकी। ओके, सो तुम देखो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट जो है वो डबल के करीब हो गए वो ऑल्ट कॉइन्स।
और जब ये मार्केट वापस टर्न लेगी, ओके, फिलहाल तो चलो बिटकॉइन डोमिनेंस ऊपर है, बट जब मार्केट वापस टर्न लेगी तुम गेन्स देखना। ओके, और वहाँ तुम्हें गेन्स क्यों मिलेंगे वो मैं तुम्हें आज के इस वीडियो में जरूर बताता हूँ। उस एक्चुअली पहले वहीं चलते हैं, बाकी सब न्यूज व्यूज बाद में देखेंगे। I know ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक वो रहता है कि भाई काम की बात बताओ। <laughs> अब हमें भी वही होता है, काम की बात बताओ, बाकी सब बाद में देखेंगे। अब काम की बात यहाँ देखो, ये है एक वेल वॉलेट जिसको हम लोग ट्रैक करते थे। ओके, ये वॉलेट का एड्रेस। अब भाई ये वेल करके रही वो देखो, इसका प्रोफाइल का वैल्यू कितना है, पाँच सौ सत्ताईस के, मतलब पाँच लाख सत्ताईस हजार डॉलर। ओके, अब भाई हीरो कर क्या रहा है, सात सौ अड़तालीस उसने इस वॉलेट को भेजे, अठारह लिंक उसने यहाँ भेजे, एक ethereum भेजा, सात सौ तैतीस लिंक भेजे। अब ये जो वॉलेट में वो भेज रहा है, ये वॉलेट है क्या, आप इसको क्लिक कर लो तो भैया आप आओगे इस वॉलेट पे जिसका वैल्यू सिर्फ सत्रह डॉलर। बट ये कैसे हो सकता है, उसने सात सौ अस्सी मतलब आठ हजार का तो लिंक ही भेजा भाई, नौ सौ चालीस डॉलर का ये भेजा है, अठारह यूएसडी, बत्तीस डॉलर का ETH, यहाँ तीन हजार डॉलर का ETH, आठ हजार डॉलर का ETH, इतने पैसे यहाँ भेजे तो यहाँ से गए क्या। आगे देखोगे तो भाई जो जो आ रहा है वो एक और वॉलेट को जा रहा है। अब ये वॉलेट पे अगर तुम चाहोगे भाई साहब तेईस मिलियन डॉलर्स जो है वो इस वॉलेट में पड़े, तेईस मिलियन डॉलर्स। और सिर्फ इसे उस वॉलेट से टोकन्स नहीं आ रहे भाई, दो सौ अस्सी के उसने Binance पे डिपॉजिट किए। क्यों, तुम मुझे बताओ, मार्केट गिर रही है, लिंक उसने वहाँ से खरीद के इधर भेजा, यहाँ से उसने दो सौ अस्सी के जो है वो Binance पे भेजा, क्यों भेजा भाई, क्योंकि उनको और टोकन्स खरीदने, सिंपल सी बात। और यहाँ पे भी देखोगे तो आगे भाई एक और वॉलेट है उसके पास जहाँ पे वो टोकन्स भेज रहे हैं। सो whales क्या कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं। ओके, और अल्टीमेटली वो लोग क्या कर रहे हैं, चुपचाप पैसा डाल के सब टोकन्स जो है वो खरीद रहे हैं। ओके, और मार्केट का अगर हाल तुम देखोगे तो भैया लोग कह रहे हैं फिफ्टी एट के के गैप को फिल करने जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अगर यहाँ देखो, एक्चुअली ये चार्ट अच्छा है, चाहे हम लोग फिफ्टी एट के के पास जा रहे हैं, बट हम लोग वाइकॉफ री एक्यूमुलेशन पैटर्न में, बहुत ही जबरदस्त चार्ट है भाई। यहाँ पे अगर तुम देखोगे तो हम लोगों ने ये सारे फेजेस कंप्लीट किए, टेस्ट किया और ऑल टाइम हाई बहुत जल्दी ब्रेक करने वाले, थोड़ा पेशेंस। जो लोग भी Recession की बात कर रहे हैं, डर रहे हैं भाई, यूएस से ये शुरू हुआ Recession. ओके, ये चार्ट कितना डेंजरस लग रहा है भाई, ये वीकली चार्ट, अगर वीकली कैंडल देखो तो कितनी खतरनाक लग रही है। इसको सिर्फ मैं तीन महीने पे कर देता हूँ। ओके, चार्ट जो है वो तुम पूरा ढंग से देख लो। अब मुझे बताओ क्या गड़बड़ है, कहाँ Recession है भाई, कहाँ है Recession? यहाँ छह हजार से हम लोगों ने अक्टूबर दो हज़ार आठ में शुरू किया था, सीधा ऊपर की तरफ ही जा रहा है ये तो सिर्फ एक सिर्फ करेक्शन है।
जो शॉर्ट टर्म करेक्शन है उसके अलावा कुछ भी नहीं। सो यहाँ डरने जैसा कुछ नहीं है, चुपचाप एक्यूमुलेट करो, लॉन्ग टर्म सोचो, दो दिन चार दिन बाद का मत सोचो। ये SPX same, Indian Nifty same, Indian Sensex मेरे भाई एग्जैक्ट सेम। सो चुपचाप सिर्फ और सिर्फ बटोरो, मार्केट जो वो बड़ी सही है। अभी आगे ट्रंप साहब आ रहे हैं और उनके आने के बाद जो होने वाला वो हम सबको पता है, वो बिजनेसमैन आदमी है, उसका काम नहीं है कि पैसा निकले मार्केट से, उसका काम सिंपल है, मैं भी पैसा बनाऊं तुम भी पैसा बनाओ। Okay, so gap definitely fill हो सकता है, लेकिन उसके बाद मार्केट को ऊपर जाना है। बासठ हजार का गैप एक और हम लोगों ने क्रिएट किया है। whales का जो वॉल्यूम है एक्सचेंजेस के ऊपर वो नौ साल का हाईएस्ट है, और ये लास्ट टाइम जब हुआ था तब बिटकॉइन ने दो सौ बीस डॉलर के ऊपर बॉटम मारा था। ओके, और अभी भी फिलहाल जो तुम देखोगे वो बिटकॉइन बॉटम मारेगा। माइनर्स जो है वो बिटकॉइन बेच ही नहीं रहे, क्लीन स्पार्क ने सिर्फ दो बिटकॉइंस बेचे। ओके, लोग इतने बेरिश है, वो इथीरियम वाला मैंने बंद किया नहीं, यहाँ है। सो लोग इतने बेरिश है कि मेरे भाई अब इथीरियम यहाँ गिरेगा वहां गिरेगा नहीं, उसका ईटीएफ अप्रूव हो गया है, लोग पैसा डालेंगे, पैसा डालेंगे तो उसका फायदा होगा जो एक ऑल्ट ऑल्ट कॉइन को, ओके Lido DAO, वो हम लोग बात करते हैं लास्ट में। बट तुम देखो जब ईटीएफ आया है ना तो इसका मतलब पैसा भी आना है। लोग पास्ट परफॉर्मेंस देखेंगे, अस्सी डॉलर से दो हज़ार बीस से इथीरियम अभी जो है वो अट्ठाईस सौ पे बैठा है और पांच हजार से वो अट्ठाईस सौ पे है। तो स्मार्ट इन्वेस्टर क्या करेंगे यहाँ? बाय। कोई भी ये नहीं सोचेगा कि भाई वापस जाने दो पंद्रह सौ पे या कहीं और जाने दो। सो अगेन Recession तो जो है वो अभी आउट ऑफ पिक्चर लग रहा है मेरे भाई एक आ, क्योंकि हम लोग जो है वो रेट हाइक्स देखेंगे सितंबर, रेट लोज देखेंगे सितंबर में, क्योंकि फेड ने क्लियरली बोल दिया है। दूसरा ट्रंप साहब आ रहे हैं और वो देश की बैंड बजने नहीं देंगे, और जब मार्केट में पैसा आएगा तो मेरे भाई तुम सब समझ सकते हो कि क्या होने वाला है। ओके, सो अभी सेल ऑफ है, क्यों? क्योंकि लोग चाहते हैं कि डरे हम लोग, लोग चाहते हैं कि हम लोग अपने एसेट्स बेचे ताकि वो खरीद सके और हम लोग जो है वो ग्रीड में वापस आए। ग्रीड में नहीं आना भाई, फेयर में बाय किया है होल्ड करना है, और अगर वो अभी भी उन्हीं प्राइसेस पे है तो एवरेज आउट करना है। ओके, सो अगेन डरो नहीं, बाय करो, स्मार्ट प्ले करो, ग्रीड में बेचो, फियर में खरीदो। तुम ये नहीं कर पा रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मेरा काम यही है कि मैं तुम्हें ये सब चीजें याद करवाता रहूं। ओके, अब जब इथीरियम का ईटीएफ आ गया है तो अब इथीरियम का ईटीएफ का फायदा जो है वो Lido DAO उठाने जा रहा है। वो कस्टमर जो अपना इन्वेस्टर्स है बड़े बड़े, उनको ऑप्शन दे रहा है कि तुम स्टेक करो इंस्टीट्यूशंस को। तो अगेन प्रोजेक्ट बहुत जबरदस्त, और सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल्स नहीं, एक बार टेक्निकल्स भी अगर तुम देख लो तो मेरे भाई ये है थ्री मंथली चार्ट। सो तुम देख सकते हो 94 सेंट्स जो है वो तीन महीने के ऊपर बहुत तगड़ा सपोर्ट है इसका।
ओके, करंट प्राइस जो है वो 1.24। अब 1.24 जो है अगर मैं इसे मंथली टाइम फ्रेम पे कर लूं तो मुझे ये Altcoin जो है वो 94 सेंट्स तक बटोरते जाना है। ओके, सो फिलहाल अगर तुम देखोगे तो मंथली टाइम फ्रेम के ऊपर ये जो था वो सपोर्ट रेजिस्टेंस है इसका। सो 1.14 के अराउंड जो है वो तुम्हें इस टोकन को बाय करना है। यहां से मुड़ता है तो वेल एंड गुड, नहीं मुड़ता है तो आधा जो है वो 94 सेंट्स पे बाय होगा, उसके नीचे अपना स्टॉप लॉस है। और यहां से जब ये मुड़ेगा तो कम से कम नहीं तो तीन डॉलर्स, ओके, और तीन डॉलर्स को जो ब्रेक करेगा तो जैसा कि मैंने पहले भी कहा भाई ग्यारह डॉलर्स जो है वो इस प्रोजेक्ट के लिए बहुत इजी है अचीव करना। सो क्लोज टू 11x तुम्हें इस प्रोजेक्ट में मिलेगा। सो मैं वही कह रहा हूँ, अपॉर्चुनिटी है, गवाओ मत, बटोरो। ओके, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ पेशेंस से वेट करो, पैसा बन के आएगा और छप्पड़ फाड़ के बनेगा। ओके, इसके अलावा कोई भी सवाल रहे, कंफ्यूजन रहे, लगे कि नहीं भाई ऐसा नहीं ऐसा हो सकता है, कमेंट करके जरूर बताओ। कोई चार्ट्स है जो तुम्हारे अटके हैं, चार्ट्स मतलब कोई टोकन्स है जो अटके हैं, पूछो स्कोप है कि नहीं, क्योंकि जो लूजर्स है ना वो हमें काटने ही पड़ते हैं। सो मैंने अ, 2017 में काफी लूजर्स हम लोगों ने भी पकड़े थे, राइट, 2020 में वो सब हम लोगों को लॉस में काटना ही पड़े, लेकिन क्योंकि तुम वो पैसा अच्छी जगह डालोगे और वो तुम्हारे प्रोजेक्ट्स बढ़ के आएंगे। अब लास्ट वीक हम लोगों ने बात की थी टीकेओ की, राइट। सो तुम हर Altcoin का जो है वो देख लो इस हफ्ते कितनी पिटाई हुई है, और इस टोकन को एक बार देख लो, 27 सेंट्स 30 सेंट्स के ऊपर बात हुई थी अगर तुम्हें याद होगा तो, 27 सेंट्स 3 सेंट सिर्फ ये टोकन गिरा। तो तुम्हें whales को फॉलो करना है, और whales फिलहाल बाय कर रहे हैं और हमें भी वही करना है। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.